हेलो गाइज, मेरा नाम है हरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपना कोचिंग सेंटर। एक बार फिर से आप लोगों का तहे दिल के साथ स्वागत करता हूं गाइज आज के सेशन में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं गाइज, इस सेशन के माध्यम से आप लोगों को लूसेंट जीके सामान्य ज्ञान का क्यूज टेस्ट करवाया जाता है गाइज एमसीक्यूज के माध्यम से, और जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होते हैं गाइज। और हाल ही में आप लोग का दो मई से एमटीएस का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है गाइज, उसमें आप लोग का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाली है ये सेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए आज का ये क्लास गाइज। और ये हमारे गणपति बप्पा हुए, ओम गणेशाय नमः और राधे राधे। आप लोग, आप सभी का सुप्रभात। चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज। और आज का हमारा जो मोटिवेशनल कोट है गाइज, ताकि आप लोग हमेशा मोटिवेट रहें पूरे दिन। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, है मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। जी गाइस, जब आंखों में अरमान लेके चले हैं और मंजिल को अपना मान लिए हैं तो मुश्किल क्या होगा और आसान क्या होगा ये कोई मायने नहीं रखता है। जब ठान लिया है तो ठान लिया है, एक बार लक्ष्य को भेद करके ही अपनी सफलता निश्चित करनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसी कोट के साथ। आज का हमारा पहला सवाल है आप लोग के बीच में, अकबर ने किसे कविराज या कविराय की उपाधि दी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, बीरबल को। अकबर ने कविराज और कविराय की उपाधि किसे दी थी? बीरबल को। Next question, question number two है, जहांगीर के निर्देश पर किसने अबुल फजल की हत्या कर दी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, वीर सिंह बंदेला ने। वीर सिंह बुंदेला होगा गाइज, यहाँ पर ही देखिए बंदेला नहीं बुंदेला होगा, ठीक है, इसलिए option number A is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, दस साला बंदोबस्त किससे संबंधित है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा आपका टोडरमल से। Next question, question number four है, अकबर ने किसे कंठाभरणवाणी विलास की उपाधि दी थी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइज, आप लोग का गेस सही है, option number B is the correct answer हो जाएगा, तानसेन को। Next question, question number five है, मुगल वंश के संदर्भ में पिता के रहते बादशाह पद प्राप्त करने का प्रथम प्रयास करने वाला शाहजादा कौन था?
बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा Jahangir. Next question, question number six है गाइज, शासक बनने के बाद बारह अध्यादेश जारी करने वाला मुगल बादशाह कौन था गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा Jahangir. Next question, question number seven है गाइज, किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा जहांगीर के समय में। Next question, question number eight है गाइज, मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा जहांगीर के समय का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका नाइन है गाइज, किस शासक को जहांगीर ने फरजंद, जिसे पुत्र कहते हैं गाइज, की उपाधि से सम्मानित किया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा बीजापुर के शासक आदिल शाह को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, मैंने अपना राज्य अपनी प्यारी बेगम के हाथों में एक प्याला शराब और एक प्याला शोरबे के लिए बेच दिया है, यह किसकी उक्ति है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा जहांगीर के द्वारा बोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जो चित्रकला के शत्रु है मैं उनका शत्रु हूं, किस मुगल शासक ने कहा? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा जहांगीर, क्योंकि जहांगीर जो है चित्रकला के प्रेमी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है गाइज, मराठों एवं अफगानों को मनसबदारी प्रथा में शामिल करने वाला प्रथम मुगल शासक कौन था? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा Jahangir. Next question, question number thirteen है गाइज, शाहजहां के समय कौन सी घटना नहीं हुई? चार ऑप्शन में से आप लोगों को करेक्ट आंसर चूज करना है। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा महावत खां का विद्रोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, शाहजहां का मूल नाम क्या था?
बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा Khurram. Next question, question number 15 है दोस्तों, शाहजहां ने किसे मलका ए जमानी की उपाधि दी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा अर्जुमंद बानो बेगम, जिसे मुमताज महल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है दोस्तों, शाहजहां ने किसे शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी थी? बुलंद नहीं होगा, बुलंद होगा गाइस, ठीक है, ध्यान रखिएगा जी। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दारा शिकोह को। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहजहां के शासनकाल के अंतिम वर्षों में हुए उत्तराधिकार युद्धों का क्रम क्या था? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा। बहादुरपुर, आपका बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़ और आपका ये सही उत्तराधिकार के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 है गाइस, दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य हुए उत्तराधिकारों, उत्तराधिकार युद्धों में सबसे निर्णायक युद्ध कौन माना जाता है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा आपका सामूगढ़ का युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, औरंगजेब ने अपने पिता को किस किले में नजरबंद कर दिया जहां 8 वर्ष के बाद नजरबंदी के हालात में ही शाहजहां की मौत हो गई? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा आगरा का किला। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है गाइज, औरंगजेब के विरुद्ध हुए उत्तर भारत के विद्रोहों का सही क्रम क्या है गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा आपका। जाट, उसके बाद बुंदेला, उसके बाद सतनामी, उसके बाद सिख, ये विद्रोह हुए थे आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है दोस्तों, किस जाट नेता ने बादशाह अकबर के मकबरे, जो सिकंदरा कहलाता है, को हानि पहुंचाई तथा अकबर की कब्र को खोदकर उसकी हड्डियों को जला दिया?
बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer होगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा, राजा राम। नेक्स्ट है दोस्तों, साकी मुस्तैद खां की रचना माआसिर ए आलमगिरी को किसने मुगल राज्य का गजेटियर की संज्ञा दी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, जदुनाथ सरकार ने। Next question, question number twenty third है गाइज, जिस प्रकार स्पेन के फोड़े ने नेपोलियन को बर्बाद किया उसी प्रकार दक्कन के फोड़े ने औरंगजेब को, यह उक्ति किस इतिहासकार की है? बिल्कुल करेक्ट है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, जदुनाथ सरकार की। Next question, question number twenty four है दोस्तों, किस मुगल बादशाह को उसकी प्रजा शाही वेश में एक दरवेश या फकीर कहती थी? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा, साज औरंगजेब को। Next question, question number twenty four five है गाइज, और आज का हमारा लास्ट सवाल भी है इस सेशन का, किसने अकबर को जिल इलाही यानी खुदा की परछाई एवं फर ए इजदी खुदा से निकलने वाली रोशनी कहा? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, अकबर, अबुल फजल को, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। तो ये हुए आज के हमारे टॉप 25 क्वेश्चन गाइज, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा, और सेशन को पूरा देखने के लिए आप लोग का तहे दिल के साथ फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ। लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।